नमस्कार, welcome to SRIGURU। मित्रों, आज आपसे मैं कुछ स्पेशल टिप्स शेयर करूंगी स्टूडेंट्स और यंगस्टर्स के लिए। यदि आपको रात को नींद नहीं आती है या फिर बहुत ज़्यादा नींद आती है, पढ़ते वक्त नींद आती है, आपकी याददाश्त कमज़ोर है और आप जल्दी से गुस्सा हो जाते हैं और इन सब कारणों से आपकी पढ़ाई नहीं हो पा रही है, तो आपको रोज़ gyanmudra में बैठना चाहिए। gyanmudra बनाने हेतु आपको अपनी तर्जनी उंगली के टिप को अंगूठे के टिप से मिला देना चाहिए और बाकी की तीन उंगलियों को सीधा खड़ा रखना चाहिए। इस तरह से रोज़ 20 से 30 मिनट तक कम से कम gyanmudra का नियमित रूप से आपको अभ्यास करना चाहिए। दूसरी बात है, जल्दी सोएं, जल्दी उठें। अगर आप रात को 9 से 10 के बीच में सो जाते हैं और सुबह 3 से 4 के बीच में जग जाते हैं तो इस तरह से आप बहुत ही soundsleep लेते हैं और इस तरह ली गई प्रगाढ़ नींद से शरीर के आधा से ज़्यादा रोग तो ऐसे ही ख़त्म हो जाते हैं। तीसरी बात है एकाग्रता का विकास। इसके लिए आपको बहुत ही आसान और कारगर तरीका बता रही हूँ जिसे त्राटक कहते हैं। त्राटक करने के लिए आपको आसन बिछा के बैठना चाहिए और बिना पलक झपकाए एक टक कम से कम 5 मिनट तक अपने गुरु को अथवा इष्ट को या फिर दीप ज्योति को या राइजिंग सन को या किसी भी चीज़ को देखते रहना चाहिए। त्राटक का अभ्यास आप ज़्यादा से ज़्यादा 10 मिनट तक करें, उससे ज़्यादा ना करें। ऐसा करने से आपकी memory power में बहुत बढ़ोतरी होगी और आपकी नेत्र ज्योति भी बहुत अच्छी हो जाएगी। नेत्र ज्योति अगर आपको विशेष रूप से बढ़ानी है तो आपको दीपक पर त्राटक करना चाहिए। अब चौथी बात यह है कि यदि आप स्टूडेंट हैं और आपकी हाइट नहीं बढ़ रही है तो आपको पुल अप्स का अभ्यास करना चाहिए और आपको रोज़ सुबह सुबह बेल के 6 पत्ते 2-4 काली मिर्च के साथ हनुमान जी का स्मरण करते हुए चबाकर खाना चाहिए। चाहें तो आप इसको पानी से पीस करके भी खा सकते हैं। अगली बात यह है कि आपको अगर अपनी memory power को बढ़ाना है, मन की दुर्बलता को दूर करना है और शक्ति भी बढ़ानी है शरीर की, तो आपको रोज़ 4 से 5 काजू शहद के साथ खूब चबाकर खाना चाहिए। ऐसा आपको रोज़ करना है। अगली बात है कि आपको tadasan ज़रूर करना चाहिए। tadasan के ऊपर मैंने एक वीडियो बना रखी है, मैं आई बटन में उसका लिंक दे दूँगी, आप उसे जाकर अवश्य देखें। tadasan करने से क्या होता है फ्रेंड्स कि आपके जो प्राण होते हैं वो ऊपर के केंद्रों में चले जाते हैं, तो जिससे आपको जो स्वप्न दोष है या फिर जो वीर विकार होते हैं ये सब दूर हो जाते हैं और आपके कद में भी बहुत वृद्धि होती है। tadasan करने के लिए जल्दी से बता देती हूँ। आप आसन पर सीधे खड़े होकर हाथ ऊंचे उठा के पंजों के बल खड़े रहें और अपनी दृष्टि को ऊपर आसमान की तरफ रखें। ये आसन दिन में आप 2-3 बार और 5-10 मिनट तक के लिए कर सकते हैं।
अब सबसे अंत में मैं सबसे स्पेशल टिप दे रही हूँ जो कि स्टूडेंट्स के लिए है, और वो है शशांकासन। यदि आप अपने क्रोधी स्वभाव पर नियंत्रण करना चाहते हैं, निर्णय शक्ति बढ़ाना चाहते हैं और आज्ञा चक्र का भी विकास करना चाहते हैं तो शशांकासन इसमें बहुत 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 लाभदायी है। आप सबसे पहले शशांकासन बनाने के लिए वज्रासन में बैठ जाइए और वज्रासन में बैठ के सिर को ज़मीन पर लगा दीजिए और फिर हाथों को नमस्कार की स्थिति में जोड़ दीजिए। आपको मन ही मन ओम गम गणपतये मंत्र का मानसिक रूप से जप करना है या फिर अपने इष्ट देव से प्रार्थना करना है या फिर अपने गुरु का ध्यान करना है और इस तरह से ध्यान करते हुए शरणागति भाव से इस स्थिति में पड़े रहना है। इस तरह करने से आपकी जीवनी शक्ति का विकास होता है और आपकी memory power में बहुत इजाफा होता है, आपके कंसंट्रेशन में इजाफा होता है और आपके अंदर संस्कारों का भी विकास होता है। तो अगर कोई माता पिता इस बात से दुखित चल रहे हैं कि उनके बच्चे उनका कहना नहीं मानते हैं तो आप उनको shashank आसन अवश्य करवाएं। इस आसन को रोज़ सुबह सुबह उठते ही बिस्तर से दस मिनट तक करना चाहिए और जब आप रात को सोने जा रहे हों तो सोने से भी ठीक पहले आपको ये आसन करके तब सोने के लिए जाना चाहिए। तो चलिए, आज की ये टिप्स आप लोगों को पसंद आई होगी, ऐसा ही मैं आशा कर रही हूँ। आप लोग खूब खुश रहें, खूब स्वस्थ रहें और जीवन में लगातार उन्नति करें, विकास करें, यही मेरी मनोकामना है। इसी के साथ जय गुरु।